हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। देखिए, हम सभी अभी क्या है, अपने मोबाइल से ही लगभग सारे bill payments, मोबाइल रिचार्ज सब कुछ मोबाइल से यूज़ करते हैं। तो अभी क्या है, मोबाइल के थ्रू जो हम ऐप्स यूज़ करते हैं, जो पेमेंट के लिए यूज़ करते हैं, PhonePe, Google Pay, Paytm, तो उन सब ऐप्स के थ्रू आप अपना रिचार्ज करते हैं। तो देखिए, अभी जो है PhonePe, जिसका मार्केट शेयर भारत में सबसे ज़्यादा है, तो देखिए उस कंपनी ने मोबाइल रिचार्ज पर एक मिनिमम processing fee लगा दी है। यानी अब आप अगर PhonePe ऐप के थ्रू अपने मोबाइल को रिचार्ज करेंगे, चाहे डायरेक्ट या किसी यूपीआई के माध्यम से, तो देखिए आपको एक मिनिमम, मिनिमम फ़ी देना पड़ेगा। और वो क्या होगा, क्या उसका स्ट्रक्चर है, मैं आपसे बताऊंगा इस वीडियो में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो देखिए, digital payment leader PhonePe has started charging processing fee of rupees one to rupees two on phone recharge over rupees fifty. देखिए यहाँ पे आपको समझना क्या है, 50 से कम, 50 से और 100 और 100 प्लस। यदि आप अपने मोबाइल से पर ट्रांजैक्शन की बात करें, अगर आप एक महीने में 10 ट्रांजैक्शन करते हैं, आप मान के चलिए 50 से 100 रुपये के बीच में मोबाइल रिचार्ज के लिए, तो आपको हर ट्रांजैक्शन पर 1 रुपया देना पड़ेगा। और अगर आप 100 प्लस का कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं मोबाइल रिचार्ज के लिए, तो आपको प्रति ट्रांजैक्शन 2 रुपये का एक processing fee देना पड़ेगा। अगर आप 50 रुपीज़ के कितने भी ट्रांजैक्शन करने हैं मोबाइल रिचार्ज के लिए, तो आपको कोई भी पेमेंट या कोई भी processing fee देने की ज़रूरत नहीं है। तो ये उनका कहना है। Whereas the other competitors like Google Pay, PhonePe, sorry Paytm and Amazon Pay have continue to provide free service. अब जो उनका PhonePe का जो रिमार्क्स है या PhonePe ने जो बोला है वो ये है, we are running an experiment on our platform to a very small base. हम अपने प्लेटफॉर्म पे ये क्या है, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं और बहुत मिनिमम चार्ज के लिए। Most of the base is either not being charge anything is और is paying rupees one as a part of the experiment we are running. तो क्या है, 0 1 2 रुपीज़ जो डाला है, तो मतलब एज ए एक्सपेरिमेंट इसको हम यूज़ करना देख रहे हैं। However, other transactions on PhonePe and money transfer will continue to remain free of charge. देखिए यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा है कि जो और ट्रांजैक्शंस हैं मोबाइल रिचार्ज के अलावा, वो सभी क्या हैं आपके फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाले हैं, मनी ट्रांसफ़र हुआ या अदर ट्रांस जो भी ट्रांजैक्शन है। On bill payments, most players are biller website charge a processing और convenience fee on credit cards like us.
And this has been the industry norm for a while now. देखिए, जो भी हम credit कार्ड के थ्रू या इस टाइप से कुछ भी चीज़ें रिचार्ज करते हैं तो आप सबको पता है कि उस पर क्या है, हर कंपनी processing fee पेमेंट करती है, हम भी कर रहे हैं। अब ये जो आप देख सकते हैं वालमार्ट ओन्ड कंपनी है PhonePe has the highest market share in monthly UPI as well as B P B B P S. यानी यूपीआई के थ्रू जो भी मंथली ट्रांजैक्शंस होते हैं और B B Bharat bill payment system के थ्रू जो भी ट्रांजैक्शन होते हैं, तो भारत में कह सकते हैं आप एक छात्र राज्य इसका मान सकते हैं। इसके बाद Google Pay का नंबर आता है, बट लार्जेस्ट मार्केट शेयर आप PhonePe को लेके चल सकते हैं। It makes up to 45% of UPI monthly volumes and 47% of monthly value of transactions. तो यानी 45% के साथ मान के चलिए कि 45% का जो मार्केट शेयर है वो इसके पास है। तो देखिए, ये है आज की न्यूज़। अगर आप PhonePe के थ्रू अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं तो अभी आप सावधान हो जाइए, क्योंकि अब आपको एक मिनिमम फ़ी देना पड़ेगा। कैसी लगी आपको ये जानकारी ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।